हो गया? हो गया? ओके, गुड मॉर्निंग एवरीवन जी, गुड मॉर्निंग। अगर आपको आवाज़ आ रही है तो फटाफट एक बार थम्स अप दीजिए, देन हम अपनी क्लास को, सेशन को स्टार्ट करते हैं। और देन आपको कुछ एक नोटिफि नोटिफिकेशन तो नहीं कहूँगा मैं, आपको बस एक थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ कि हम एक दो दिन आगे क्लासेस कैसे स्टार्ट करने वाले हैं, मतलब किस तरीके से क्लासेस होंगी हमारी। चलो जी, ओके, आ रही है आवाज़ जी? बिल्कुल, गुड मॉर्निंग। नोटिफिकेशन, ओके, आ रही आवाज़, मैंने सुन ली है, दोबारा से अपनी आवाज़ सुन ली है। ओके, ठीक है। सो आज पहले तो हम सेट कौन सा डिस्कस करने जा रहे हैं, सेट नंबर 80, सेट नंबर 80 डिस्कस करने जा रहे हैं। और अगेन इस वीडियो को लेके आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal, जैसा कि आप सब जानते हैं, ठीक है। और आगे बढ़ने से पहले आपको एक इन्फॉर्मेशन, कैसे, देखिए आज है, आज कौन सा डे है, थर्सडे, आज है थर्सडे, ठीक है। तो आज हमारी 9 बजे जो हमारी क्लास चल रही है वो तो एज इट इज़ चल रही है, ठीक है। आज हमारी शाम की कोई क्लास नहीं होगी, लेकिन कल फ्राइडे, फ्राइडे कल, कल शाम को, आ, कल सुबह सॉरी फोर ए एम हमारे Current Affairs आएंगे, फोर ए एम को तो Current Affairs आएंगे आएंगे। 9 बजे जो है हमारा बेस्ट थाउजेंड वाला पार्ट आएगा, बेस्ट थाउजेंड Current Affairs वाला पार्ट। कल ट्वेंटी फोर फाइव हो जाएगी ना, हाँ ट्वेंटी फाइव हो जाएगी। बेस्ट थाउजेंड का Current Affairs पार्ट 3 आएगा, ठीक है। और नाइन पी एम कल रात को मैं एक क्लास लूंगा एक घंटे की, वो हमारा जो सेट नंबर 81 आएगा। जो हम यहाँ पे 80 सेट डिस्कस कर रहे हैं ना, वो 81 रात को 9 बजे आएगा, क्योंकि 9 बजे Current Affairs वाली क्लास बहुत लंबी होती है ये, ठीक है। तो इस क्लास को देखना मत भूलना, इन क्लासेस को, ये कल के लिए है। और ऐसे ही आपका एक दो दिन में आगे नेक्स्ट पार्ट 4 में डिस्कस कर दूंगा और प्रॉपर आपके पूरे 1000 Current Affairs आपके पास आ जाएंगे। और जो भी आपके Current Affairs हैं उनको पढ़ो, उनको पढ़ना है, ऐसे नहीं है। और जो डेली क्लासेस मेरे Current Affairs की चल रही हैं उनको भी देखना है, ऐसा नहीं है कि आपने वो छोड़ दी हैं, वो आप अपना नुकसान करोगे। और Current Affairs जो दिसंबर का पार्ट बेस्ट 200 वाला Current Affairs वाला पार्ट होता है, बेस्ट 200 Current Affairs, और हमारे बेस्ट ये वाले जीएस के 200 वाले, वो मैं अभी नहीं डिस्कस कर रहा क्योंकि थोड़ा सा मेरे ऊपर प्रेशर है इसका बेस्ट 1000 का, क्योंकि इसको बनाने में ना मुझे पूरा पूरा दिन निकल जाता है, मतलब क्वेश्चन को सिलेक्ट करने में पूरा दिन निकलता है, देन एक्सप्लेनेशन, देन वो सब चीज़ें मतलब तैयार करने में पूरा दिन निकल जाता है। फिर उसके बाद पीपीटी बनानी एंड समथिंग, मतलब बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो मेरा बहुत टाइम ले जाती हैं। तो इन चीज़ों को ध्यान रखो। बेस्ट 200 के Current Affairs दिसंबर मंथ के और बेस्ट 200 का जीएस का पार्ट, वो मैं थोड़ा सा एंड में डिस्कस करूंगा और वो मैं आपको बता दूंगा, बट ये इन क्लासेस को देखना मत भूलो, ठीक है। तो ये क्लासेस को ऐसे ही कंटिन्यू करो जैसे चल रही हैं। समझ आया आप लोगों को? हाँ, अगर कल क्रिसमस है ना तो कल गुड गवर्नेंस डे भी है, ठीक है, तो कल गुड गवर्नेंस डे भी है। ये हैंग हो गया लगता है, देखो आओ, तो कल गुड गवर्नेंस डे भी है, तो अच्छे से सुशासन चलाना है हमने, ठीक है। और उसके अगले दिन कई बच्चों के पेपर भी हैं, तो मत ऐसे सोचो कि ये करना है वो करना है, समझ आया? चलो आगे बढ़ते हैं। और आप यहाँ पे टेलीग्राम चैनल के साथ यहाँ पे जुड़ सकते हैं dr vipan goyal के नाम से। यहाँ पे 95,000 प्लस बच्चे हैं और जितनी भी पीडीएफ्स रहती हैं वो आज मैं शेयर करूँगा, जितनी भी पीडीएफ्स रहती हैं वो आज मैं शेयर कर दूंगा। और प्लस आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं dr vipan goyal के नाम से। और ये मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, the one is the ten thousand MCQ course और दूसरा हमारा gs course आता है। अब करना क्या है आपको, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स के अंदर एक कोड है X M A S ten, coupon code लगाएंगे तो आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। और इसकी जो लास्ट डेट है वो कल है, तो मैं अभी कह रहा हूँ जिन लोगों ने परचेज करना है तो कर लो, क्योंकि कल बहुत आ, मतलब हैक्टिक हो जाता है और फिर पेमेंट्स नहीं हो पाती, बहुत बच्चों के फिर मैसेज आते हैं मुझे। और दूसरा कोर्स है gs course, तो gs course के अंदर V I P five hundred coupon code लगाएंगे तो डिस्काउंट मिल जाएगा। आप इन कोर्सेज को परचेज कहाँ से कर सकते हो? आप कर सकते हो study iq ऐप से। करना क्या है आपको, study iq की ऐप आपको डाउनलोड करनी है। जैसे ही आपने डाउनलोड करी, स्क्रीन के ऊपर होम पेज नजर आएगा, यहाँ पे दिखेगा बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन, यहाँ पे दबा देना। जैसे ही आप दबाएंगे तीसरे नंबर के ऊपर आपको टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स और चौथे नंबर के ऊपर आपको gs course नजर आ जाएगा। तो अपने कोर्सेज को परचेज करके अपनी प्रिपरेशन को आप आगे लेके जा सकते हो, ठीक है। टेलीग्राम का जो लिंक है वो सारी चीज़ें जो पिंड की हुई हैं नीचे कमेंट में, जब आप वीडियो खत्म होगी ना, वीडियो खत्म होने के बाद एक मैसेज पिन किया होता है हमारी तरफ से, study iq की तरफ से, वहाँ पे Telegram, Instagram, Facebook and video lectures, जो भी हमारे ऐप का लिंक सब कुछ दिया होता है वहाँ पे आप देख सकते हो। चलो जी स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, आंसर दीजिए फटाफट इसका, <clears throat> फटाफट आंसर दीजिए इसका क्वेश्चन का। और थोड़े से आज घुमाने वाले क्वेश्चन ज़्यादा हैं, लगते आसान होंगे आपको। क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है जहां पे बोलता है कि जो ट्राइबल लैंड है वो प्राइवेट पार्टीज को आपकी माइनिंग के लिए दी जाए तो उसको शून्य और शून्य घोषित किया जाता है। मतलब क्या हो गया, नल एंड वॉइड का मतलब क्या है कि उनके पास हम ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, क्योंकि ये सारी जो पावर है, ये सारी जो लैंड है वो किसकी है, ट्राइबल एरियाज़ की लैंड है। अब आपको याद होगा मैंने आपको बताया था शेड्यूल्ड एरिया, शेड्यूल्ड एरिया के ट्राइबल, शेड्यूल्ड एरिया के स्केड्यूल्स बताए थे, अनुसूचियां बताई थी, आपको याद होगा। आपको मैंने बताया था एक पांचवी अनुसूची और एक छठी अनुसूची, ये किसके बारे में डील करती है? ये डील करती है आपके शेड्यूल्ड एरिया के बारे में, अनुसूचित जनजातियों के बारे में, उनके एरियाज के, उनके क्षेत्रों के बारे में। अब बात यहाँ पे ये है, पांचवा स्केड्यूल जो होता है इसमें सारे एरियाज आते हैं, ऑल एरियाज आर देयर, सारे एरियाज आते हैं। और छठा शेड्यूल जो है आपका, इसके अंदर जो है चार एरियाज आते हैं, चार स्टेट्स आती हैं। वो चार स्टेट कौन सी हैं? असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम। तो इन एरियाज की जो एडमिनिस्ट्रेशन होती है वो ट्राइबल पीपल्स के पास ही होती है। और इसके अलावा इसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए हमने एक एक्ट बनाया हुआ है, that is the forest right act, forest right act 2006। इसमें भी हमने क्या हुआ है कि सारी पावर्स हमने ट्राइबल पीपल्स को दे रखी हैं कि हाँ आप वो जो भी चीज़ें हैं वहाँ पे वो सारा का सारा रूल एंड एडमिनिस्ट्रेशन करेंगे वहाँ पे, ठीक है। फॉरेस्ट की मैनेजमेंट वगैरह, डिस्प्लेसमेंट वगैरह कुछ भी होती है तो इनके हाथ में आती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ध्यान से समझिए, इस क्वेश्चन में आप कंफ्यूज हो सकते हैं नाइन्थ स्केड्यूल में और फिफ्थ स्केड्यूल में। आंसर इसमें हमारा बनेगा, पहले तो बात तो पांचवा स्केड्यूल बनेगा, पांचवी अनुसूची बनेगा, क्लियर। आप नाइन्थ स्केड्यूल में इसमें कंफ्यूज मत होना, क्योंकि मैंने आपको बताया था ninth schedule was a land reforms, clear. Land reforms यानी कि जमींदारी प्रथा को खत्म किया था। तो यहाँ पे कोई जमींदारी प्रथा की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे लैंड को ट्रांसफर करने की बात चल रही है। तो यहाँ पे नाइन्थ स्केड्यूल जो है वो आपका लैंड रिफॉर्म के लिए है, लैंड रिफॉर्म, ठीक है, जिसमें आपकी जमींदारी प्रथा के बारे में बात आती है, जमींदारी सिस्टम के बारे में बात आती है, तो ये इसके पार्ट नहीं है। और थर्ड स्केड्यूल जो बात है बताता है हमें शपथ के बारे में बताता है, और बारहवां स्केड्यूल हमें म्युनिसिपैलिटी के लिए बारे, बारे में बात करता है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनने वाला है वो बनेगा पांचवा क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन आपको बहुत सिंपल से लगते होते हैं, लेकिन सिंपल इतने होते नहीं है जितने आप समझ लेते हो। तो क्वेश्चन को बहुत इसेंस उसका समझना है, एक्सप्लेनेशन की तरफ ज़्यादा फोकस करना है रेदर देन क्वेश्चन के ऊपर फोकस कर रहे हो। तो क्योंकि आप पढ़ रहे हो, आप सीख रहे हो, तो यहाँ अगर आपको आते हैं तो, तो फटाफट आंसर लगाओ, अगर आपको नहीं आते तो आपको ढंग से सुनना है, उसकी एक्सप्लेनेशन को सुनना है और उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका, second option is the correct answer. Clear हो गया आप लोगों को? तो fifth fifth schedule is the correct answer, पांचवा स्केड्यूल। नेक्स्ट ये देखिए जी फिफ्थ स्केड्यूल, जहां पे आपकी आदिवासी कम्युनिटीज जो होती हैं वो आपका रहती हैं as a protected scheduled areas, अनुसूचित जनजातियों के बारे में, और इनके कस्टमरी राइट्स होते हैं, इनके लैंड के ऊपर इनके खुद के राइट्स होते हैं। ये पांचवा स्केड्यूल हमें बताता है। नेक्स्ट बताइए जी, अगला क्वेश्चन बताइए, bronze is an alloy of.
Bronze is an alloy of copper and, ठीक है, ब्रॉन्ज जो होता है कांस्य जिसे हम कहते हैं, ये किसकी आ, किसके मिश्रण से होता है? पहली बात तो आपको पता होना चाहिए जो फर्स्ट मेटल डिस्कवर करी गई थी, पहली मेटल, पहली धातु, दैट वाज कॉपर, ये आपको सबको पता है। सबसे पहले कॉपर, फिर हमने डिस्कस किया था ब्रॉन्ज एज, कांस्य युग डिस्कस किया था, जो आप इंडस वैली सिविलाइजेशन को कहते हो, आईवीसी को कहते हो, ठीक है। और दूसरी बात यहाँ पे ये है कि कॉपर और किसके मिश्रण से होगा, कॉपर और टिन के मिश्रण से देखने को आपको मिलेगा। आंसर इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। कुछ क्वेश्चंस हैं उसमें, वो भी डिस्कस करते हैं कैसे। कॉपर इज द, देखिए silver is the best conductor of heat and electricity, लेकिन सिल्वर महंगा है तो हम सिल्वर ना यूज करके क्या करते हैं, कॉपर यूज करते हैं इन चीज़ों में, ठीक है। और उसके बाद जो है आपका ये सारी चीज़ें, जैसे आपका कॉपर एंड टिन का हो गया, और उसके बाद है निकल। निकल अगर आपको याद हो हमने कहाँ पे डिस्कस किया था, हाइड्रोजिनेशन ऑफ ऑयल में। हाइड्रोजिनेशन जब हम प्रॉपर तरीके से अनसैचुरेटेड को सैचुरेटेड बनाते हैं, फैट को बनाते हैं, ऑयल वगैरह को, ये यहाँ पे हाइड्रोजिनेशन का प्रोसेस अगर आपको याद हो हमने डिस्कस किया था। Nickel as a catalyst use किया जाता है। एल्यूमिनियम की बात करते हैं, एल्यूमिनियम की और कौन सी है, बॉक्साइट, ठीक है, और कोरंडम। और एल्यूमिनियम जो है धरती के अंदर अर्थ क्रस्ट में सबसे मिलने वाली ज़्यादा मेटल है। पहली मेटल जो डिस्कवर करी गई है दैट वाज एल्यूमिनियम, ठीक है। और दूसरी मेटल जो है वो है iron, second metal is iron. और आयरन के बारे में मैंने आपको बताया आयरन की ओर्स कौन कौन सी हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। हेमेटाइट, हेमेटाइट है, लेमेनाइट है, Hematite, limonite, iron pyrite. Iron pyrite को हम क्या कहते हैं, फूल्स गोल्ड, फूल्स गोल्ड, ठीक है, एफ ई एस टू जिसे हम कहते हैं। Hematite, limonite, siderite, magnetite. So these are the ores of the आपकी आयरन। क्लियर हो गया आप लोगों को, समझ आ रहा है आप लोगों को, ठीक है। हाँ जी, तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है, आंसर इसमें tin is the correct answer, tin is the right answer, tin. अब मैं आपको दिखाता हूँ एक पिक्चर की जहां पे ब्रॉन्ज की कॉम्पोजिशन और प्रॉपर्टीज के बारे में लिखा हुआ है। कॉपर और टिन की रेशियो है, कॉपर 90% और टिन आपका 10% देखने को मिलता है। ये एक्सपैंड कर जाते हैं जब हार्ड करते हैं लिक्विड से सॉलिड में। एक्सपैंड का मतलब क्या होता है, फैल जाते हैं। जब लिक्विड से सॉलिड में इसको दबाया जाता है तो ये फैल जाते हैं, ठीक है। दूसरा, ऑक्सीडाइज हो जाते हैं और प्रोड्यूस करते हैं पैटीना, और हाईली डक्टाइल होते हैं। डक्टाइल का मतलब उसको खींचा जा सकता है, शीट्स में कन्वर्ट किया जा सकता है। ब्रिटल होते हैं but less than iron. Brittle का मतलब क्या है कि इसके इसके ऊपर चोट लगाएंगे तो इतनी नहीं लगती, मतलब ब्रिटल हैं, स्ट्रॉन्ग हैं, हार्ड हैं, ठीक है। और उसके बाद जो है लो फ्रिक्शन होता है मेटल्स के अगेंस्ट। फ्रिक्शन का मतलब इनके ऊपर घर्षण की चीज़ें कम होती हैं और ये स्पार्क प्रोड्यूस करते हैं जब इसके ऊपर हिट किया जाता है। जैसे मैंने आपको बताया ब्रिटल हैं, हार्ड हैं, कोई भी हथौड़ा मारेंगे तो आपकी वो चिंगारी सी निकलती है, ठीक है। ये ध्यान रखना है, याद रखिए। चलिए जी अगला बताइए।
क्वेश्चन क्या कहता है, moisture content of the air, यानी कि आपके हवा की नमी को मापने के मा, मापने के लिए इनमें से कौन सा उपकरण का उपयोग किया जाता है? बताइए जी, बताइए। हाँ ठीक है, तो देखिए जी कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है। मॉइस्चर कंटेंट के लिए बात कर रहा है तो मॉइस्चर कंटेंट के लिए हम बात करते हैं हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर क्यों? क्योंकि ये क्या बात करता है, ह्यूमिडिटी के बारे में। मॉइस्चर का मतलब ही क्या होता है, ह्यूमिडिटी, आर्द्रता जिसे आप कहते हैं। और यहाँ पे उसके बाद लिखा हुआ है आपका हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर होता है भाई आपकी वाटर की डेंसिटी के बारे में मापने के लिए, पानी के घनत्व को मापने के लिए आपका क्या होता है, that is hydrometer होता है। समझ आया आप लोगों को? हाँ हम्म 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 बिल्कुल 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 ठीक है। हाँ, फिर उसके बाद लिखा हुआ है पाइकिनोमीटर। पाइकिनोमीटर भी, ये भी आपकी डेंसिटी के बारे में बारे में मापता है। सॉलिड की डेंसिटी, कोई पोरस सब्सटेंस है, नॉन पोरस सब्सटेंस है, उसमें भी ये घनत्व मापता है। कौन? पाइकोमीटर। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस, आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर जी। Hygrometer is the correct answer, hygrometer. Next देखिए जी, ये देखो मैंने आपको बताया हाइग्रोमीटर जो है ह्यूमिडिटी को मापता है। अब यहाँ पे आपको इन चीज़ों के बारे में नहीं जानना, आपको एक चीज़ याद नहीं है, याद रखनी है कि जो आपकी ह्यूमिडिटी होती है दो तरीके की होती है, एक होती है एब्सोल्यूट, एक होती है रिलेटिव। याद होगा मैंने बहुत बार समझाया आपको ये वाली चीज़ें। एब्सोल्यूट का मतलब क्या होता है, एक्चुअल। अगर मैं कहूँ कि रूम में इतना मॉइस्चर है, अगर मैं कहूँ रूम में इतना मॉइस्चर है तो जितना है that is called absolute. Actual अगर हम बात करते हैं, एक्चुअल की बात करते हैं कि अगर इन्वायरमेंट के अंदर पानी है, हवा के अंदर पानी है, इस रूम के अंदर हवा के अंदर पानी है, तो that is called actual absolute humidity. मैं अगर कहूँ इसमें इतना पानी है, यहाँ पे जो हवा चल रही है इसमें इतना पानी है और इतना आ सकता है, ठीक है, तो दैट इज कॉल्ड रिलेटिव। जब आप दो चीज़ों को कंपेयर कर दोगे दैट इज रिलेटिव, और अगर आप कहोगे एक्चुअल है तो दैट इज कॉल्ड आपका एब्सोल्यूट। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। समझ आया? चलिए जी करते हैं आगे। नेक्स्ट देखिए, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट मींस, इसका मतलब क्या होता है, प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब क्या होता है? This is super super important question. पहली बात तो अनएम्प्लॉयमेंट जो है हमारे देश के अंदर, अगर कोई पर्सन जो है 180 दिन के लिए बिल्कुल काम पे नहीं, 180 दिन तो नहीं मैं कहूँगा, मतलब काम पे नहीं चल जा, जा, जा रहा या उसको मतलब उसकी रेगुलर जो उनकी बेसिक नीड्स हैं वो प्रॉपर तरीके से उसको मिल नहीं पा रही हैं, तो that is called unemployed person, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे ये है कि अनएम्प्लॉयमेंट हमारे देश में कौन सी अनएम्प्लॉयमेंट है, पहले तो ये क्वेश्चन ध्यान में, फिर हम इसके ऊपर चलेंगे। हमारे देश में जो अनएम्प्लॉयमेंट है that is called structural unemployment. Structural का मतलब क्या होता है, what is the meaning of structural unemployment? संरचनात्मक जिसे आप कहते हैं, संरचनात्मक मतलब ढांचा।
हमारे देश का ढांचा ही नहीं सही है, हमारे देश के पास रिसोर्सेज ही नहीं है कि सब लोगों को काम दे सकें। मैं प्राइवेट में काम कर रहा हूँ, आप में भी काम में से भी काफ़ी लोग प्राइवेट में काम करेंगे, बहुत लोग प्राइवेट में काम करते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि हमारे देश के पास इतने रिसोर्सेज नहीं है कि सबको काम दे सकें। सो डैट्स वाई हमारे देश में कौन सी अनएम्प्लॉयमेंट चल रही है, स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट चलती है, संरचनात्मक, क्योंकि रिसोर्सेज नहीं है हमारे पास, ठीक है, कि हम एक पॉइंट थ्री बिलियन लोगों को जो है जॉब्स दे सकें। क्लियर हो गया आप लोगों को। अब दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे आता है, डिस्गाइज्ड प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब क्या होता है। अब डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब ये होता है, आपको एक पिक्चर दिखाता हूँ, पिक्चर से समझ आओगे आप यहाँ पे, ठीक है। तो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब ये होता है, देखो यहाँ पे ये एक बैल को तीन लोग संभाल रहे हैं, ठीक है। ये क्या है, अनएम्प्लॉयमेंट है, ये ये हिडन है, ये दिख नहीं रही लेकिन है। अब एक चीज बताओ, इन दो लोगों की जरूरत है इसमें, इस बैल को चलाने के लिए एक बंदे की जरूरत है, ये दो एक्स्ट्रा ऐसे चल रहे हैं। मतलब क्या है कि बस वो लगे हुए हैं कि हम काम कर रहे हैं लेकिन काम थोड़ा कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखो एक दो तीन चार पाँच, मतलब कितनी लेडीज काम कर रही हैं और इतना एरिया है, इतना पैच है जिसमें उन्होंने ये फसल को बोना है। अब एक चीज़ बताओ कि मैं कहूँ कि अगर मैं कहूँ कि इनका या तो ये वाली कर लें या तो ये वाली कर लें, तो इससे क्या होगा कि इतनी जो काम कर रही है वो तो बेफालतू का काम कर रही है। तो इसका मतलब पता क्या है, ये हिडन अनएम्प्लॉयमेंट है। जितना आप काम दिख रहा है आपको उसमें कम लोग यूज हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा यूज हो रहे हैं, ठीक है। इसमें एक चीज़ होगी, एक चीज़ देखो, ये तीन लोग भी सेम काम करेंगे, ये इतनी लेडीज भी सेम काम करेंगे, मतलब क्या है कि प्रोडक्शन तो सेम होने वाली है। मतलब क्या हुआ, उत्पादन। अब एक चीज बताओ, इतना फील्ड जो उत्पादन करेगा वो तीन लोग भी मिलकर काम करें तब भी उतना ही काम होगा, मतलब काम आ, मतलब उत्पादन होगा। मतलब क्या हो गया, यहाँ पे जो प्रोडक्शन है, प्रोडक्शन क्या है आपकी, वो क्या हो जाएगी, सेम। प्रोडक्शन तो क्या होने वाली है, सेम होने वाली है। प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी का मतलब क्या होता है, उत्पादन करने की क्षमता, उत्पादन करने की क्षमता जैसे हम क्या कहते हैं, प्रोडक्टिविटी। प्रोडक्टिविटी जो है इसके अंदर जो है वो क्या हो जाएगी, जीरो प्रोडक्टिविटी। और प्रोडक्टिविटी एक बंदे की, सारी सबकी प्रोडक्टिविटी नहीं, एक बंदे की। अगर मैं कहूं कि इसमें इन तीन लोगों में से ये दो काम कर रहे हैं, थोड़ा बहुत काम कर रहे हैं, ये तीसरा काम नहीं कर रहा, प्रोडक्टिविटी इस बंदे की क्या होगी, जीरो हो गई। और मैं कहूं कि इन दोनों में से मेन काम ये बंदा कर रहा है, यही करेगा, ठीक है, तो मतलब दूसरे बंदे की प्रोडक्टिविटी क्या होगी, कम होगी। इस, इस केस के अंदर जो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी है, मार्जिनल मतलब क्या होता है कि एक बंदे की प्रोडक्शन करने की क्षमता, एक बंदा कितना प्रोड्यूस कर सकता है, मार्जिनल प्रोडक्टिविटी क्या हो जाएगी, लेस और जीरो हो जाएगी, ठीक है। लेकिन जब ऐसा पेपर आता है ना, जब क्वेश्चन आता है इस तरीके से, तो मैं आपको बताता हूं कैसे कंसीडर करना होता है। अब जब ऐसा पेपर में क्वेश्चन आ जाए ना, तो या तो आपकी क्या होगा, मार्जिनल प्रोडक्टिविटी लेस लिखा होगा, या मार्जिनल प्रोडक्टिविटी जीरो लिखा होगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि नेगेटिव पॉजिटिव ये नहीं लिखा होगा, मार्जिनल प्रोडक्टिविटी जीरो लिखा होगा या लेस लिखा होगा। तो इस केस में हमारा आंसर क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा देखने को। और ये हमेशा कहां पे देखने को मिलता है, हाँ समझ आया, समझ आया आप लोगों को? हाँ, तो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी लेबर की क्या हो जाएगी यहाँ पे? जीरो हो जाएगी, श्रम की सीमांत उत्पादकता शून्य हो जाएगी। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। समझ आया आप लोगों को? हाँ जी, ठीक है, चलिए जी आगे चलते हैं। बिल्कुल, और तुम्हें समझ आ गया, कॉन्सेप्ट समझ आ गया? तुम्हें कॉन्सेप्ट समझ आना चाहिए। ये हम, मैं हमेशा एक आपको चीज़ बताता हूँ कि कॉन्सेप्ट के ऊपर फोकस किया करो तुम लोग। चलो जी करते हैं आगे डिस्कस। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कहता है ये बताइए जी। क्वेश्चन क्या कहता है कि इनमें से कौन सा करेक्ट मैच नहीं है, not correctly match, not correctly match, ठीक है। ये कुछ रिवोल्ट्स हुए हैं हमारी ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट रिवोल्ट हुए थे, हमारे लोगों ने किए थे, और regarding the land reforms, regarding the agriculture रे आपके रिवोल्ट हुए हुए हैं। अब क्वेश्चन यहाँ पे यह है कि इनमें से कौन सा करेक्ट मैच नहीं है, ये आपको बताना है। मुंडा रिवोल्ट, मुंडा रिवोलियन जो बिरसा मुंडा जी ने किया था ये सही है जी 1899 में। विलोर म्यूटिनी 1806 में, ये भी आपका सही है। संथर रिवोल्ट 1855 में, ये भी आपका सही है। और उसके बाद है चुआड़ रिबेलियन जो है 1817 के अंदर, ये गलत है, ये आपका गलत है जी। ये आपका जो रेबिलियन है, ये रिवोल्ट है आपका कब हुआ था? यस ये बताइए, 1771 में भी देखने को मिला था और 1809 में भी देखने को आपको मिला था। तो आंसर ये तो गलत हो गया। तो फोर्थ आंसर क्या बनेगा आपका? हाँ, फोर्थ ऑप्शन क्या बनेगा आपका? राइट आंसर बनेगा। समझ आया आप लोगों को? हाँ, आंसर इसमें फोर्थ ऑप्शन बनेगा correct answer. Yes, fourth option is the correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो ये है जी आपका the first ever rebellion against the British East India Company after the Diwani right 1765, ठीक है, चुआड़ रेबिलियन। अगला बताइए जी, सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इनमें से ऐसे इनमें से कौन सा टाइगर रिजर्व है जहां पे भूर सिंह द बारा सिंह ऑफिशियल मैस्केट घोषित किया गया है? That is called Bhoor Singh the Bara Singh, ये इनका शुभंकर किया गया है। ये कौन सा आपका टाइगर रिजर्व है? पहले तो जितने भी टाइगर रिजर्व है मैं आपको बता देता हूं कहां कहां पे हैं। नामेरी टाइगर रिजर्व कहां पे आपका? असम के अंदर है। पन्ना टाइगर रिजर्व आपका एमपी के अंदर है। रणथंभौर वाला जो है आपका कहां पे है ये? That is in the Rajasthan. और कान्हा टाइगर रिजर्व कहां पे है आपका? अगेन एमपी के अंदर है। तो ये शुभंकर जो है ये घोषित किसने किया है? ये आपका किसने किया है जी? बिल्कुल हम्म ये बनाया है जी किसने? कान्हा टाइगर रिजर्व में देखने को आपको मिला है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, that is Bhoor Singh the Bara Singh. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा right answer. Kanha tiger reserve very important. So this is the Kanha tiger reserve, इनका शुभंकर है भूर सिंह द बारा सिंह, ये इनका मैस्केट है, ठीक है, शुभंकर है ये वाला। अब बात यहाँ पे ये करते हैं कि इसको बनाया किसने है? रोहन चक्रवर्ती। रोहन चक्रवर्ती एक कार्टूनिस्ट हैं, रोहन चक्रवर्ती एक कार्टूनिस्ट हैं, उन्होंने इसको बनाया है। देखिए मैं आपको चीज़ बता दूं, काफ़ी जो बच्चे हैं यहाँ पे ना आंसर गलत लिखी जा रहे हैं क्योंकि उन्होंने सुना होता है बस उसी के अकॉर्डिंग लगा देते हैं। जो ये पन्ना टाइगर रिजर्व जो बच्चे बोल रहे हैं ना, पन्ना टाइगर रिजर्व की इस साल की न्यूज़ क्या थी, इसको जो है बायोस्फीयर रिजर्व में इनको शामिल किया गया है। किसके? यूनेस्को के। यूनेस्को के बायोस्फीयर रिजर्व में इनको शामिल किया गया है। इसका मतलब ये नहीं है कि बूर सिंह द बारह सिंह इसका ऑफिशियल मैस्कट भी इनका है, वो कान्हा टाइगर रिजर्व का है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और पन्ना माइंस आपको मैंने आपको बहुत बार बताई है, ये किसके लिए फेमस है? डायमंड के लिए। Panna mines for the diamond in the MP. Clear, याद रखिए। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। चलिए जी अगला बताइए फटाफट, अगला क्वेश्चन बताइए। राज्यसभा जो है आपका can delay the finance bill sent for its consideration by the Lok Sabha for a maximum period of. ध्यान से समझिए, लोकसभा को राज्यसभा जो है ये बिल, फाइनेंस बिल कितने टाइम तक मैक्सिमम आपका डिले कर सकती है। मैंने आपको बताया था मनी बिल, मनी बिल वित्त बिल जो होता है आपका, मनी बिल जो होता है वो आपका अंडर आर्टिकल 110 के अंदर आता है। फाइनेंस बिल आपका जो है 117 नंबर के अंदर आता है, ठीक है। लेकिन एक्चुअली इसमें मनी बिल की बात चल रही है, तो मनी बिल की बात जो है वो मैक्सिमम 14 दिन के अंदर अंदर पास करना ज़रूरी होता है। तो मैक्सिमम राज्यसभा कितना डिले कर सकती है? 14 दिन ही डिले कर सकती है। लेकिन इस केस के अंदर राज्यसभा के पास कोई पावर नहीं होती in case of money bill, ठीक है। In case of money bill लोक राज्यसभा के पास कोई पावर नहीं है, लोकसभा के पास सारी पावर होती है। 14 दिन के अंदर अंदर ये बिल पास होना चाहिए। और मनी बिल आता जो है वो प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन से आता है। और एक मनी बिल को मनी बिल तब कहा जाएगा जब स्पीकर के उसके ऊपर साइन हो जाते हैं। और इस मनी बिल के अंदर बहुत सारी चीज़ें लिखी होती हैं। अगर हम कहें कि किसी टैक्स को घटाया है, बढ़ाया है, वो लिखा होता है। और किसी की सैलरीज के बारे में यहाँ पे लिखा होता है, जितने भी आपके मतलब एमपीज़ वगैरह हैं उनकी सैलरीज वगैरह, लोन्स की अगर आपने रीपेमेंट करनी है, इंटरेस्ट पेमेंट करना है, और हमारे कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से जितना भी पैसा खर्च हो रहा है, जुडिशरी के ऊपर पैसा खर्च हो रहा है, वो सारा का सारा यहाँ से लिखा जाता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? One option is the correct answer, 14 दिन। <clears throat> समझ आया आप लोगों को? 14 दिन। ये देखना बंद हो गया, नेट देखो, नेट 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 चल रहा है, मेरे फ़ोन का कैसे बंद हो गया? वीडियो एक बार चेक करो अपने फ़ोन पे, जाओ कहीं दूर दूर चेक करो, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? 14 दिन is the correct answer, 14 days is the right answer. Clear. So next question देखिए जी क्या कहता है। अगला क्वेश्चन फटाफट बताइए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन बताइए क्या कहता है।
क्वेश्चन बोल रहा है क्या, क्वेश्चन बोल रहा है इनमें से बायोटिक फैक्टर इकोसिस्टम के क्या होते हैं। देखिए इकोसिस्टम का मतलब जहाँ पे लिविंग एंड नॉन लिविंग की रिलेशनशिप होता है इन्वायरमेंट के साथ, ठीक है, लिविंग नॉन लिविंग का रिलेशनशिप होता है इन्वायरमेंट के साथ। क्लियर हो गया आप लोगों को। अब यहाँ पे जो बायोटिक फैक्टर हैं, जहाँ पे बायोटिक का मतलब क्या होगा, जैविक, जैविक का मतलब जिनमें जान है, जिनमें जान है, ठीक है, जिनमें लाइफ है। तो जैसे आपके बैक्टीरियाज वगैरह हो गए, एल्गी वगैरह हो गए, फंगस हो गए, ठीक है, मतलब बर्ड्स हो गए, एनिमल्स हो गए, ये सारे के सारे क्या हैं, बायोटिक फैक्टर हैं। तो इसमें जो बायोटिक फैक्टर क्या हो जाएगा आपका, प्लांट फैक्टर आपका बायोटिक फैक्टर हो जाएगा। मतलब हमारे ऊपर क्या इफेक्ट डाल रहे हैं ये। और जैसे सनलाइट, सॉइल, टेम्परेचर, ये नॉन लिविंग चीज़ें हैं, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ए बायोटिक फैक्टर देखने को आपको मिलेगा, ए बायोटिक फैक्टर। क्लियर हो गया आपको। Plants are the biotic and sunlight, soil, temperature are the abiotic factors. तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, वन ऑप्शन बनेगा right answer, that is plants are the biotic. यहाँ पे देखो जिनमें जान है वो बायोटिक बनेंगे, ducks, fish, plants, bacteria, clear. और ए बायोटिक कौन से बन गए, जिनमें जान नहीं है, sunlight, temperature, soil composition, water, pH, ये सारे क्या बनेंगे आपके नॉन पी, नो, जो है ए बायोटिक फैक्टर बन जाएंगे, ठीक है। चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए, अगला क्वेश्चन बताइए जी क्या हो जाएगा। क्वेश्चन ये कह रहा है कि आपके इसमें जो प्रोजेक्ट्स हैं वो लगाने हैं कि किसमें कौन सा प्रोजेक्ट आपका लिंक करता है। देखिए यहाँ पे सबसे पहले आप ना सेलेक्ट करते हो तहरी, तहरी प्रोजेक्ट को। जब भी आप क्वेश्चन करते हो हंड्रेड परसेंट मुझे पता है कि यही सिलेक्ट करोगे। तहरी प्रोजेक्ट कहाँ पे है आपका, भागीरथी रिवर के ऊपर है, that is in the that is in the Uttarakhand, clear. तो ये बनेगा फोर्थ ऑप्शन, ठीक है, सॉरी uh, ये बनेगा टू ऑप्शन, ये बनेगा टू, तो इसका मतलब फोर्थ का टू बनेगा। सो डी का टू कहाँ पे है, सो डी का टू जो है आपका वो दो जगह के ऊपर है, वो सी ऑप्शन में भी है, वो डी ऑप्शन में भी है, ठीक है। तो इसका मतलब सी का तो चलो सी या डी में ऑप्शन बनेगा। फिर आ गया आपका राणा प्रताप सागर प्रोजेक्ट, सलल सलाल प्रोजेक्ट, सलाल प्रोजेक्ट याद कर लेते हैं, सलाल बहुत बार आता है आपको पेपर में। सलाल जो है आपका कहाँ पे है, ये चिनाब रिवर के ऊपर है, ये बनेगा फोर्थ ऑप्शन, ये बनेगा बनेगा चार ऑप्शन, ठीक है। तो बी फोर बनेगा, तो आंसर सीधा हमारा क्या बन गया, ये वाला, ये बनेगा फोर्थ ऑप्शन, यानी कि आपका ए का three, that is Maithon project, that is the Barakar river, Salal project Chenab river, और राणा प्रताप सागर जो है चंबल रिवर के ऊपर। थ्री फोर वन टू बनेगा करेक्ट आंसर, आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट वन, ठीक है। हाँ, तहरी तहरी डैम जो है आपका, तहरी प्रोजेक्ट जो है भागीरथी रिवर के ऊपर उत्तराखंड में देखने को आपको मिलता है, हाँ बिल्कुल। और उसके बाद मैथन प्रोजेक्ट जो है ये वाला मैथन प्रोजेक्ट, मैथन प्रोजेक्ट जो है आपका धनबाद वाला रीजन है आपका, झारखंड वाला, वहां पे थोड़ा सा नॉर्थ साइड के ऊपर पड़ता है धनबाद के। क्लियर हो गया आप लोगों को? हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। और उसके बाद है सलाल प्रोजेक्ट जो है आपका चेनाब रिवर के ऊपर है, बिल्कुल जी ये भी बिल्कुल सही है, जम्मू कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट में देखने को आपको मिलता है। फिर आ गया राणा प्रताप सागर डैम, बिल्कुल राणा प्रताप सागर कहाँ पे पड़ता है आपको? राजस्थान में चंबल रिवर के ऊपर पड़ता है, तो ये बिल्कुल सही है। थ्री फोर वन टू बनेगा राइट आंसर, आंसर इसमें डी बनेगा जी, ठीक है, डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट वन, डी ऑप्शन। चलिए जी अगला बताइए, ये भी क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। Golden rule of fiscal policy in India is, Bharat में राजकोषीय नीति का स्वर्ण नियम क्या, नियम क्या है? देखिए फिस्कल पॉलिसी मैंने हमेशा आपको बताया है कि फिस्कल पॉलिसी के अंदर हम क्या करते हैं कि जो भी आपका टैक्स होता है, टैक्स के रिलेटेड चीज़ें होती हैं, टैक्स को कलेक्ट करना, टैक्स को खर्च करना, वो भी तरीके से खर्च करना, ऐसे नहीं कि फजूल में खर्च करना, तरीके से उसको इन्वेस्टमेंट करना। और अगर आप उसको बोरो कर रहे हो, कहीं से भी बोरो कर रहे हो, उसको बोरो करना, इन्वेस्ट करना, प्रॉपर तरीके से आपके देश के अंदर सिस्टम को चलाना, related to the tax, clear. ये चीज़ें होती हैं फिस्कल पॉलिसी के अंदर। देखिए मनी की चीज़ें जितनी भी होती हैं, पैसे की जितनी भी चीज़ें होती हैं, वो मॉनेटरी पॉलिसी का पार्ट बनता है। यहाँ पे जो टैक्स सिस्टम के रिलेटेड चीज़ें हम चलती हैं, ठीक है। तो गोल्डन रूल फिस्कल पॉलिसी का क्या है? पहली बात तो फिस्कल पॉलिसी जो होती है ये हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री घोषित करती है, हमारा वित्त मंत्रालय घोषित करता है, ठीक है। फिस्कल पॉलिसी अगर हम कहें कि एक्स, जो है एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी है, मतलब हम क्या कर रहे हैं, एक्सपेंड कर रहे हैं। एक्सपेंड करने का मतलब यही होता है कि जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, यानी कि गवर्नमेंट जो है इन्वेस्टमेंट करती है हमारे ऊपर, जब प्रोजेक्ट बना दिए, इंफ्रास्ट्रक्चर बना दिया, मेट्रो बना दी और जो है रोड्स बना दिए, हाईवेज बना दिए, तो that is called expansionary, expansionary fiscal policy. अगर मैं कहूँ कि कॉन्ट्रैक्शनरी फिस्कल पॉलिसी है, कॉन्ट्रैक्शन मतलब संकुचनकारी, तो उसमें क्या होगा कि पैसा खर्च नहीं कर रही गवर्नमेंट, पैसा उसको रोक के बैठी हुई है। तो ये आपकी फिस्कल पॉलिसीज के पार्ट आते हैं। तो जो गोल्डन रूल है फिस्कल पॉलिसी का, वो सिर्फ यही है कि जो भी आपने पैसा लिया है वो हमारे ऊपर इन्वेस्टमेंट किया जाए, यानी कि लोगों के ऊपर पब्लिक एक्सपेंडिचर किया जाए। और वो पब्लिक एक्सपेंडिचर आपको पता है क्या, स्कूल, रोड्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, इन चीज़ों के ऊपर, क्लियर। तो इसका मतलब क्या होगा कि जब भी आपकी फिस्कल पॉलिसी के अंदर अगर हम बोरो करेंगे, कहीं से भी उधार मांगेंगे, वो हमारे लिए उधार मांगा जाए, ना कि ना कि जो गवर्नमेंट के घाटे चल रहे हैं उनके लिए, हमारे लिए हमारे लिए मांगा जाए पैसा, ना कि गवर्नमेंट के घाटे के लिए। ध्यान रखना मैं क्या वर्ड यूज कर रहा हूं, हमारे लिए का मतलब क्या है यहाँ पे, रोड्स बनाना, आपके प्रोजेक्ट्स बनाना, गवर्नमेंट गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर नहीं कह रहे हम, गवर्नमेंट के जो घाटे बढ़ रहे हैं वो नहीं हम कह रहे, ठीक है, हमारे लिए, पब्लिक के लिए। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो इसका मतलब क्या हो गया, the borrowing only for the public investment. Answer इसमें क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा, केवल सार्वजनिक निवेश के लिए उधार लेना, this is a golden policy. Clear हो गया आप लोगों को? यस, आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा right answer. Yes, very good. देखो ये क्वेश्चन पता क्या है, मैं आपको बताता हूं, ऐसे क्वेश्चन कहीं पे भी आपको नहीं मिलेंगे, हंड्रेड परसेंट मैं आपको कह रहा हूं, क्योंकि ये क्वेश्चन चुनिंदा क्वेश्चन है आपके, ठीक है। और ये चुनिंदा क्वेश्चन आपके पेड कोर्स में देखने को आपको मिलते हैं, चुनिंदा क्वेश्चन आपको यूट्यूब की क्लासेस में मेरे को देखने को मिलते हैं।
ये पता क्या है, ये ऐसे नहीं है कि कहीं से भी कुछ पढ़ा दिया, ये बहुत ऑल ओवर इंडिया, आपको ही पता है कि मेरे चाहे यहाँ पे लाइव कम आए ना आए, लेकिन मेरा स्टूडेंट जो है ना पूरा ऑल ओवर इंडिया स्टूडेंट है, और वो जिसे कहते हैं क्रीम, क्रीम स्टूडेंट है। क्रीम का मतलब समझते हो? क्रीम का स्टूडेंट का मतलब ये है कि जो एक्चुअल पढ़ रहा है, वो नहीं है कि भीड़ का हिस्सा है। जहाँ पे जो बच्चा एक्चुअल पढ़ रहा है, जो मेरा भी दिमाग खराब करता है ऐसे ऐसे क्वेश्चन भेज के, ठीक है। और ये क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ फिर कि हाँ भाई पढ़ो, इन चीज़ों को पढ़ो। ये सारे जो जितने भी डिफिकल्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन आपको लगते हैं ना कि यार ये कैसा क्वेश्चन आ गया, ये तुम लोग ही हो जो मुझे भेजते हो मेरी मेल के ऊपर। और ईमेल आईडी आपको सबको पता है, vipan dot study I Q at the rate Gmail dot com. वहाँ पे आप इतने क्वेश्चन भेजते हो और वही क्वेश्चन मैं यहाँ पे करवाता हूँ आप लोगों को कि हाँ आपके एक बच्चे ने डाउट भेजा ना, तो इसका मतलब क्या कि सौ बच्चों के डाउट होंगे वो, ठीक है, सौ के हजारों बच्चों के डाउट होंगे। और ऐसा क्वेश्चन अगर उनके दिमाग में घुस गया एक बार तो मतलब क्या है कि वो कॉन्सेप्ट समझ आएंगे। तो वही चीज़ यहाँ पे चलती है, यही इसमें चलती है, यही पेड कोर्स में चलती है आपके, ठीक है। तो पेड कोर्स में तो आपको पता है कि मेरे पास टाइम खुला होता है, वहाँ पे मैं जितना मर्जी मटेरियल डाल सकता हूँ, तो उसमें मेरे को कोई वो नहीं रहता, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ी सी वो होती है कि कल भी मुझे करंट अफेयर की वीडियो सात आठ डालनी थी तो मैं, मैं नहीं डाल पाया, क्यों? पूरा यूट्यूब फुल था हमारा, मतलब सारे जितने भी लेक्चर्स है वो फुल थे, मैं नहीं डाल पाया। सुबह चार डाले, आज सुबह मैंने तीन डाले, क्यों? टाइम नहीं है, मतलब पूरे लेक्चर्स चल रहे हैं बाकी बाकी टीचर्स के भी, तो थोड़ा सा ऐसे करना पड़ता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम कंस्ट्रेंट होता है हमारा। सो चलिए जी आगे देखते हैं क्या बनेगा। <clears throat> बिल्कुल बिल्कुल, एक बच्चा एक लाख के पीछे है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट है। चलिए जी अगला बताइए, क्वेश्चन क्या कहता है, leakage of which gas had caused Bhopal gas tragedy. Bhopal gas tragedy के लिए कौन सी गैस रिस्पॉन्सिबल हुई थी? ये सबको पता है। भोपाल गैस ट्रेजेडी कब हुई थी आपकी? 1984 में, सबको पता, ये लिखा भी हुआ है 1984 में, ठीक है। और भोपाल गैस ट्रेजेडी जो है यूनियन कार्बाइड आपकी जो इंडस्ट्री है वहां पे देखने को मिली थी। और इसमें कौन सी गैस थी सबको पता होगा, ये तो मिथाइल आइसोसाइनाइट। आंसर इसमें answer is A option, methyl isocyanate is the correct answer. Answer इसमें वन ऑप्शन बनेगा right answer, one option is the correct answer. Clear हो गया जी, समझ आया? समझ आया आप लोगों को? यस, आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, ए ऑप्शन। तो 1984 Bhopal gas disaster, that is isocyanate gas, methyl isocyanate, clear. और ये कौन सी इंडस्ट्री है आपका? Union Carbide pesticide plant. Clear हो गया आप लोगों को? अच्छा, मैं एक चीज आपको बताना चाहूंगा, आ, मैं थोड़ा सा इंटरप्ट करूंगा अभी, थोड़ा सा, क्या आपको एक चीज समझानी है। अभी मैंने ना एक कमेंट पढ़ा, वैसे जनरली मैं ऐसे कमेंट्स के ऊपर मैं बोलता नहीं होता, बट मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। एक बच्चा कह रहा था कि सर क्वेश्चन का लेवल, पेपर का एग्जाम का लेवल बढ़ गया है, ठीक है, ये बोल, बच्चा बोल रहा था।
और मैं आपको एक चीज़ बता दूं, exam का लेवल जो है आप डिसाइड नहीं कर सकते फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरी चीज़ मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मेरा जब भी मैं क्वेश्चन करवाता हूं मैं हमेशा आपको एक चीज़ कहता हूं कि focus on the explanation, not focus on the question. Clear हो गया आप लोगों को? क्योंकि जो पहले क्वेश्चन आते थे ना वो क्वेश्चन नहीं आते अब, वो मुझे भी पता है कि जो पहले क्वेश्चन आते थे, लेकिन क्वेश्चन का लेवल का मतलब जो बढ़ गया है घट गया है वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, एक्सप्लेनेशन के ऊपर। क्योंकि वो एक्सप्लेनेशन आपको पता होनी चाहिए, तब आपका कोई भी पेपर में क्वेश्चन आ जाए आप निकाल लोगे। अगर मैं कहूँ कि आपको कॉन्सेप्ट पता है ना, कॉन्सेप्ट पता है, उसके आसपास जो भी चीज़ उससे पूछेगा ना वो निकाल दोगे। क्यों? अपना दिमाग लगा के, दिमाग लगा के, ऐसे नहीं कि हाँ मतलब मुझे इतनी सी चीज़ पता है मुझे इतनी के ऊपर ही रहना है। काफ़ी लोग, काफ़ी टीचर आपको कहते हैं कि जो है जीएस को नहीं पढ़ना चाहिए, जीएस को तब पढ़ना चाहिए जब हमारे आ, सारे सब्जेक्ट्स कंप्लीट हो जाएँ, हमारा मैथ्स, मतलब मैथ्स के ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर देते हो। मैं टीचर किसी टीचर के अगेंस्ट नहीं हूँ, लेकिन मैथ्स मैथ्स करते रहते हो। मैथ्स भी आपकी क्या मांगता है, टाइम मांगता है ना, तो जीएस भी टाइम मांगता है कि टाइम दो उस चीज़ को, टाइम दोगे तो ही चीज़ें होंगी। और जितने भी मैक्सिमम exam है ना वो जीएस के ऊपर डिपेंड करते हैं, ये आप लिख के ले लो, ठीक है। मेंस जो एसएससी को ही छोड़ के, सिर्फ एसएससी को छोड़ के सारे exam जो है ना वो आपके किसके ऊपर बेस करते हैं, आपके जीएस के ऊपर। ऐसा नहीं है कि एसएससी के अंदर जीएस है ही नहीं है, 50 नंबर का पेपर है, मतलब इक्वली कंट्रीब्यूट कर रहा है आपका, ठीक है। तो और इंटेलिजेंस ब्यूरो का पेपर होगा अभी आईबी का, ठीक है, उसमें देख लेना, हंड्रेड परसेंट कह रहा हूँ मैं आपको, जितने जीएस जो बच्चों ने मेरे से पढ़ा हुआ है ना, मैक्सिमम बच्चे वो सिलेक्ट होकर निकलेंगे, वो खुश होकर निकलेंगे, उनको आता है। लेकिन जिन्होंने पढ़ रखा है, मैं आपको बता दूं, जिन्होंने पढ़ रखा है वो ही निकलेंगे, ऐसा नहीं कि कोई भी आता है और कोई भी जा रहा है, नो, ठीक है, जो पढ़ रहे हैं वो ही होगा, ये ध्यान रखना। चलिए जी हम्म अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें मैं बहुत ज़्यादा मतलब डिटेल में नहीं जाऊंगा, ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। In Rigveda there is a mention of battle known as battle दस राजन वॉर थी, ये सबको पता है, दस राजन वॉर। आंसर इसमें क्या बनेगा, battle of ten kings. Clear, battle of ten kings, answer इसमें क्या बनेंगे, हम बी ऑप्शन बनाएंगे। और ऋग्वेद के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताऊंगा। ऋग्वेद जो है आपका ये वर्ल्ड का सबसे ओल्डेस्ट टेक्स्ट है आपका, oldest text of the world, ठीक है। और ऋग्वेद जो है इसके अंदर जो है इसको पढ़ने वाला पंडित कौन है, होत्री। क्लियर। दसवां इनका जो है एक वो है that is मंत्रा, ठीक है। और दसवां जो है आपका, दसवां जो चैप्टर है यहाँ पे उसमें लिखा हुआ है पुरुषुक्ता मंडल, पुरुषुक्ता मंडल कहते हैं उसको, पुरुषुक्ता मंडल। दस मंडल है ना चैप्टर, मतलब पुरुषुक्ता मंडल कहते हैं। और इसमें आपके ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र वगैरह के बारे में बातें लिखी गई हैं यहाँ पे, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, that is battle of ten king is the correct answer, battle of ten kings. Clear, ये हुई है जी बैटल ऑफ टेन किंग्स। चलिए जी आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन बताइए, सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगेन। ये फाइलम है जी प्लेटीहेलमिन्थिस, प्लेटीहेलमिन्थिस फाइलम है। तो क्वेश्चन ये बोल रहा है कि इनमें से वो चीज कहाँ से बिलोंग करती है, प्लेटीहेलमिन्थिस से। क्लियर हो गया आप लोगों को? प्लेटीहेलमिन्थस से कौन सी चीज बिलोंग करती है इसमें आपको बताना है। मैं आपको दिखाता हूं, आपको एक पिक्चर दिखाता हूं तो आप समझ आएंगे। So this is a phylum Platyhelminthes. Platyhelminthes में देखो क्या है, this is a flatworm, ठीक है, this is a liver fluke and this is a it's monogenean and this is a tapeworm. ये जो होते हैं ये प्लेटीहेलमिन्थिस का पार्ट बनते हैं। क्लियर? इनका एक्चुअल मतलब क्या होता है, फ्लैटवॉर्म इनको कहा जाता है, बिल्कुल फ्लैटवॉर्म कहा जाता है। पॉन्ड्स के अंदर, पानी के अंदर ये सब कुछ देखने को आपको मिलते हैं। So these are the example, examples आपको पेपर में पूछी जाती हैं इनमें से। Platyhelminthes, flatworm, monogenean, fluke and tapeworm इसको कहा जाता है। तो अब चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे जो आंसर बनेगा वो बनेगा tapeworm is a correct answer, tapeworm is a correct answer. फिर आप कहेंगे कि इसमें बताइए ये बाकी जो है वो क्यों, कौन है? ये जो लीच होता है ये कहते हैं हम एनिलिड्स, एनिलिड्स कहा जाता है, एनिलिडा, ठीक है। और अर्थवॉर्म भी क्या है आपका, अर्थवॉर्म भी हम किस किसके अंदर कंसीडर करते हैं, एनिलिड्स के अंदर इसको कंसीडर किया जाता है। क्लियर हो गया आप लोगों को। फिर आ गया आपका राउंड वॉर्म। राउंड वॉर्म जो है इसको हम क्या कहते हैं, निमेटोड, निमाटोड। ये क्वेश्चन देख के भागना नहीं है आप लोगों ने, ये क्वेश्चन लिखने हैं आपने, भागना मत इन चीजों को देख के कि हम भाग रहे हैं कि हाँ ये क्वेश्चन कैसा आ गया, ये आपको पेपर में देखने को मिलेगा, ठीक है। राउंड वॉर्म को हम और क्या कहते हैं, नीमा हेलमिन्थिस, नीमा हेलमिन्थिस भी कहा जाता है। क्लियर हो गया आप लोगों को। तो आंसर इसमें आंसर इज ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अर्थवॉर्म को हम क्या कहते हैं, फार्मर्स फ्रेंड भी कहा जाता है, फार्मर्स फ्रेंड। फार्मर्स फ्रेंड क्यों? क्योंकि ये हमारी सॉइल की एक्टिविटी में, फर्टिलिटी में इंक्रीज वगैरह करता है, फर्टिलिटी वगैरह को इंक्रीज करता है। और अगर आपसे पूछा जाए सबसे बड़ा फाइलम कौन सा है, सबसे बड़ा फाइलम है आर्थ्रोपॉड। सबसे बड़ा फाइलम कौन सा है, आर्थ्रोपॉड है। और दूसरा नंबर कौन सा है, मोलस्क का। ये आपके सबसे बड़े फाइलम है, ठीक है, ये भी आपको याद रखने हैं। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। और चीजों को देख के भागा मत करो, ये चीजें आपको कमजोर बनाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, मरकरी को आपने कंज्यूम किया है, ठीक है, और नाइट्रेट को आपने कंज्यूम किया है, तो आपकी बॉडी के अंदर कौन सी प्रॉब्लम हो सकती है। आपको मैंने दो चीजें तो बहुत बार बताई हैं मरकरी और कैडमियम के बारे में। मरकरी के अंदर क्या कौन सी प्रॉब्लम हो जाती है, मिनीमाटा डिजीज। तो यहाँ पे मिनीमाटा डिजीज यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। और नाइट्रेट की कंजम्पशन से आपका जो होता है ये एक्चुअली क्या होता है कि जो हमारा हीमोग्लोबिन है ना, नाइट्रेट कंबाइन करने से वो ब्लू कलर का होने लग जाता है और उसको हम क्या कहते हैं, <clears throat> मिथेन हीमोग्लोबिनीमिया, मिथेन हीमोग्लोबिनीमिया ये इसको कहा जा, कहा जाता है। क्लियर हो गया आप लोगों को। तो इसमें कौन सी कंडीशन बन जाएगी, Minamata and blue baby syndrome. Answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। मिन, आ, मि, आ, मिनीमाटा और ब्लू बेबी सिंड्रोम इसको कहा जाता है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। क्लियर हो गया आप लोगों को।
हाँ ठीक है, तो यहाँ पे देखो ऑप्शन देखते हैं, यहाँ पे पिक्चर देख लो। So this is the Minamata and this is the blue baby syndrome, nitrate के कंजम्पशन से। और एक आपका मैंने आपको याद करवाया था कैडमियम के बारे में, कैडमियम के बारे में सीडी, कैडमियम के कारण कौन सी डिजीज हो जाती है, इटाई इटाई। और वाटर पोल्यूशन में कौन सी होती हैं, दो चीजें मैंने आपको बताया था, आर्सेनिक होते तो बहुत सारे हैं, लेकिन जो पेपर में मेन आता है आर्सेनिक और फ्लोराइड वगैरह आते हैं, आर्सेनिक और फ्लोराइड वगैरह, ठीक है, ये ध्यान रखना। हाँ समझ आया आप लोगों को? चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए, एक नॉवल है मिल्कमैन, जो किसके लिखे द्वारा लिखी गई है, अन्ना बर्न्स द्वारा। इन्होंने कौन सा प्राइज जो है इनको मिला था, इनमें से अन्ना बर्न्स को कौन सा प्राइज मिला था, ठीक है, तो ये मिला था Man Booker award, Man Booker prize. Answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा। और इस नॉवल के अंदर जो है ये बताता है कि एक यंग विमेन है, एक छो, आ, मतलब एक युवा आ, आ, मतलब लेडी है, उनको सेक्सुअली हरास किया जाता है। इस पुस्तक के अंदर ये लिखा गया है मिल्कमैन के अंदर, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका, मैन बुकर अवार्ड, जो किसको मिला है, अन्ना बर्न्स को। क्लियर? चलिए जी, तो ये है मिल्कमैन अन्ना बर्न्स। नेक्स्ट, इनमें से ऐसा कौन सा पॉलीमर है जो प्रोटीन बनाता है? This is super important question. इनमें से ऐसा कौन, कौन सा पॉलीमर है जो आपका प्रोटीन से बना हुआ है? प्रोटीन आपको पता है क्या, protein is the carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen. ये क्या होता है भाई, जिसमें आपका नाइट्रोजन इसेंशियल एलिमेंट होता है, वहाँ पे आपका प्रोटीन बनता है। और प्रोटीन आपकी जो है सेल रिपेयरिंग में आपको हेल्प करता है, सेल ग्रोथ में हेल्प करता है। सो, इसमें जो पॉलीमर बनेगा आपका प्रोटीन से बना हुआ, वो कौन सा बनने वाला है, वो बनेगा वूल। क्योंकि जितने भी वूल क्या, उन क्या होता है, स्किन के, स्किन फेदर्स होते हैं वो, ठीक है, चाहे गोट के ले लो, शीप के ले लो, जितने भी चीज़ एनिमल्स के ले लो, जो उनके फर होते हैं, जिनके जो उनके बाल होते हैं, बाल ही तो होते हैं ना फर वो, ठीक है, तो वो उतारते हैं, वो इसका मतलब क्या है कि वो उनसे प्रोटीन निकाल रहे हैं, और वूल जो है वो आपका क्या बनेगा, प्रोटीन का स्रोत बन जाएगा, ठीक है। यस, आंसर इसमें क्या बनेगा, C option is the correct answer. अब कुछ क्वेश्चंस आपको मैं बताना चाहूंगा कैसे, जो रबड़ के लिए, रबड़ जब भी हम निकालते हैं, रबड़ आपको पता है कि बड़ी सॉफ्ट होती है रबड़, लेकिन रबड़ को स्ट्रॉन्ग बनाया जाता है, एक आपका प्रोसेस होता है जिसे हम क्या कहते हैं, vulcanisation of rubber. Vulcanisation of rubber जिसे आप कहा जाता है, वल्कनीकरण जिसे आप कहते हैं। और वल्कनीकरण में क्या होता है कि सॉफ्ट रबड़ को हम हार्ड बना देते हैं। हार्ड बनाने का मतलब इसके अंदर हम क्या, कौन सा कंपोनेंट डालते हैं, सल्फर कंपोनेंट डाला जाता है, जिससे ये रबड़ स्ट्रॉन्ग बन जाती है। क्लियर। और दूसरी बात है आ गया जी कॉटन का। कॉटन जो है, पहली बात तो कॉटन की खेती के लिए कौन सी मिट्टी की आप, आपको आवश्यकता होती है, that is the black soil. Black soil, काली मिट्टी। और ब्लैक सॉइल जो है वो ज्वालामुखी से बनी हुई है, वॉल्केनिक ओरिजिन है, ये भी आपको याद रखना है। और कॉटन के लिए एक रेवोल्यूशन आया था, वो कौन सा रेवोल्यूशन था, that is the silver fibre.
Silver fibre revolution, clear. और जूट के लिए जो फाइबर रेवोल्यूशन है that is the golden fibre, golden fibre revolution. और जूट सबसे ज्यादा कहां पे मिलता है आपको? वेस्ट बंगाल में, इंडिया में, वेस्ट बंगाल में, इंडिया में। समझ आया आप लोगों को? समझ आ रहा है आप लोगों को? ये सारे प्रोसेस आपको याद रखने हैं। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, right answer, wool is the correct answer. तो यहाँ पे देखिए जी, polyester, poly polypropylene, nylon, wool, so these are the आपके प्रोटीन वाले फीचर्स हैं। क्लियर, याद रखिए। नेक्स्ट बताइए, एक वेपर डेंसिटी है आपकी 32, किसी भी आ, मतलब गैस की वेपर डेंसिटी है, उसका मॉलिक्यूलर वेट उसने निकालना है, मॉलिक्यूलर वेट निकालना है। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें एक फॉर्मूला होता है क्या, molecular weight is equal to two into vapour density, ठीक है। Molecular weight is equal to two into vapour density. Vapour density बत्तीस है तो कि, कितना बन जाएगा मॉलिक्यूलर वेट? 64 बन जाएगा। सीधा सीधा आंसर है, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। आंसर इसमें वन ऑप्शन बन जाएगा 64, ठीक है, 64। यस, मेरे को पता है ये जो बच्चे हैं ना मेरे से पढ़े हुए हैं, मेरे पेड कोर्स वाले बच्चे हैं जो आगे आगे बातें कर रहे हैं, हाँ कि हाँ वहाँ पे ये मिलता है, वहाँ पे ये मिलता है, यहाँ पे ये मिलता है, बिल्कुल हाँ। रबड़ जो है केरल के अंदर मिलती है, मोनाजाइट सैंड के अंदर। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर। चलिए जी अगला बताइए, इसको इसको जो है हायरार्की को आपने करेक्ट ऑर्डर में लगाना है कि पहले कौन सा बनेगा, phylum, class, order, family, genus, species, ठीक है। Phylum, class, order, family, genus, species, मेरे तो मुंह जुबानी याद है ऐसे ही, family, class, order, family, phylum, class, order, family, genus, species. तो आंसर इसमें हम फोर ऑप्शन बनाएंगे, लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा, एक पिक्चर दिखाऊंगा, आपको पता लग जाएगा। इसका फोर्थ ऑप्शन बनेगा, बट आपको पिक्चर दिखाता हूँ यहाँ पे। तो स्पीशीज क्या होती है, बिल्कुल बेसिक। स्पीशीज का मतलब क्या होता है, जैसे हम स्पीशीज हैं, हम ह्यूमन स्पीशीज हैं। अब एक चीज़ बताओ, ह्यूमन स्पीशीज है, हम सेक्सुअली एक्टिवेट हैं, सेक्सुअली एक्टिवेटेड हैं। ऑब्वियसली बात है, मेल फीमेल सेक्सुअली रिप्रोडक्शन करेंगे तो नेक्स्ट बच्चा पैदा होगा। तो इसका मतलब क्या है कि स्पीशीज उसको कहते हैं जो आपस में इंटरब्रीड कर सके और अपने नेक्स्ट जनरेशन को प्रोड्यूस कर सके, that is called species. Clear. तो that is particular species, human species, कोई भी स्पीशीज आप कह सकते हो, एनिमल में, ह्यूमन में, किसी भी चीज में। क्लियर। जो इंटरब्रीड कर सके उनको हम क्या कहते हैं, स्पीशीज। फिर उसके बाद genus, then family, then order, class, phylum, kingdom, domain. तो दिस इज द एग्जाम्पल, ये आपको याद रखना है, ये पढ़ना है आप लोगों को। समझ आया आप लोगों को? हाँ समझ आया आप लोगों को? ये आपको याद करना है, ये ऑर्डर आपको याद करना है ऐसे ही, species, genus, family, order, class, phylum. लेकिन उसमें ऑप्शन में क्या था, phylum, class, order, family, genus, species, ऐसे उल्टा था, मतलब ऊपर से नीचे था। लेकिन बिल्कुल आपका जो बेसिक है that is the species. Clear हो गया। और एक चीज आपको और बताता हूं, द फादर ऑफ टैक्सोनॉमी किसे कहते हैं? Father of taxonomy that is Carl Linnaeus.
कार्ल लीनियस। अब क्वेश्चन ये है कि टैक्सोनॉमी वर्ड का मतलब क्या होता है, what is the meaning of taxonomy? Taxonomy का मतलब ये होता है कि जब भी हम कोई भी स्पीशीज ढूंढते हैं, कोई भी, कोई भी आपको क्रिएचर मिल गया नेचर के अंदर, तो हम उसको क्या डालते हैं, हम उसके जो करैक्टरिस्टिक फीचर्स देखते हैं, फिर हम उसको डालते हैं इन कैटेगरीज के अंदर कि हाँ वो उसका स्पीशीज क्या है, क्लास क्या है, फैमिली क्या है, ऑर्डर क्या है, इनके करैक्टरिस्टिक फीचर्स को डाल के, तो डैट इज कॉल्ड टैक्सोनॉमी। इस पूरी की पूरी चीज़ को टैक्सोनॉमी कहते हैं। और ये किसने ढूंढा था? कार्ल लीनियस ने बताया था। और कार्ल लीनियस ने दो चीज़ें और बताई थी, एक चीज़ और बताई थी बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर। बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के बारे में भी बताया था, द्विनाम पद्धति के बारे में भी इन्होंने बात करी थी कि हाँ कि कोई भी जो है चीज़, कोई भी स्पीशीज का जो नाम होगा वो दो चीज़ों से बना होगा, एक होगा जीनस और एक होगा स्पीशीज। जीनस मतलब जेनेटिक कॉम्पोजिशन, स्पीशीज किसी भी चीज़ से। जहाँ पे जो रेड फॉक्स लिखा हुआ है, रेड फॉक्स, इसका नाम क्या है? वल्पिस वल्पिस, ठीक है। तो ये आपका जीनस है, ये आपकी स्पीशीज है। जैसे हमारा नाम है होमोसेपियंस, हमारा ह्यूमंस का नाम क्या है? होमोसेपियंस। क्लियर हो गया? तो homo genus sapiens species, clear हो गया आप लोगों को? हाँ समझ आया आप लोगों को? क्लियर हो गया आप लोगों को? यस, क्लियर है जी सबको। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। <clears throat> हैदर एक मूवी है, ठीक है, वो कौन सी बॉलीवुड फिल्म से जो है आपकी संबंधित है? Famous English drama, English drama से संबंधित है। तो बराबर बताइए जी कौन कौन सी जो है आपकी कौन सी मूवी से संबंधित है ये चीजें बताइए जी, ठीक है। तो भाई ये कौन सी बॉलीवुड मूवी से संबंधित है? ये हैमलेट मूवी से संबंधित है। तो बस हम इसको ऐसे ही याद करेंगे, आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। और हैदर मूवी के जो डायरेक्टर थे वो थे विशाल भारद्वाज, ठीक है, और दैट्स इट. और Shahid Kapoor was a actor. Next, artificial sweetener जिनको हम मॉडिफाइड शुगर कहते हैं, आर्टिफिशियल आर्टिफिशियल स्वीटनर जिसे हम मॉडिफाइड शुगर कहते हैं, वो इनमें से कौन सा है? ठीक है, ये इनमें से कौन सा है? देखिए पहली बात तो यहाँ पे सारे के सारे आर्टिफिशियल क्या हैं, स्वीटनर हैं, सारे के सारे आर्टिफिशियल स्वीटनर हैं। सैक्रिन, इट्स ऑल्टीटेम, सुक्रालोज, एस्पार्टेम, सभी आपके आर्टिफिशियल स्वीटनर हैं। लेकिन इसने बोला है मॉडिफाइड शुगर। मॉडिफाइड शुगर का मतलब क्या हो गया कि उस शुगर को हमने मॉडिफाई किया हुआ है आर्टिफिशियल स्वीटनर को। और इनमें से जो आपका एस्पार्टेम, सैक्रिन, एल्टी दैट इज ऑल्टीएम, ठीक है, ये सारे मीठे हैं। मतलब ये ऐसे नहीं कि हमारी बॉडी को नुकसान देते हैं, लेकिन ये मीठे हैं, फिर भी मीठे हैं। लेकिन जो आपका सुक्रालोज है ये आपका मॉडिफाइड शुगर है, इसके अंदर जीरो कैलोरीज होती हैं, कैलोरीज तो सब में कमी होती हैं, यहाँ पे तो जीरो है, ये मीठा भी नहीं होता। सुक्रालोज आपका मीठा भी नहीं होता, ठीक है, आप लोगों को समझ आया? हाँ, समझ आया आप लोगों को? यस, ये बनेगा आपका सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। सुक्रालोज, सुक्रालोज जो है ये बिल्कुल आपकी बॉडी के अंदर जो है टूटता भी नहीं है, नॉन कैलोरिक है, मतलब बिल्कुल भी आपकी बॉडी के अंदर जो है कैलोरीज नहीं देता। बाकी सभी एग्जाम्पल जो हैं वो आर्टिफिशियल स्वीटनर की हैं, लेकिन इसका मॉडिफाइड शुगर की बात चली हुई है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा? Sucralose is the correct answer. Answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस, आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। सो गाइज ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। अगर लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक कर देना, ठीक है, ये है सुक्रालोज, और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। और प्लस आप जो है यहाँ पे तो हंड्रेड परसेंट आपको ज्वाइन कर लेना है टेलीग्राम चैनल के ऊपर, क्योंकि यहाँ पे सारे लेक्चर सारे पीडीएफ यहाँ पे शेयर किए जाते हैं। और मैंने आपको नेक्स्ट दो तीन का दो तीन दिन का मैंने आपको बता दिया है कि किस तरीके से आपकी क्लासेस चलने वाली हैं, वो देख लेना, स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था। और प्लस आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलो कर सकते हैं dr vipan goyal के नाम से, ठीक है। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, the one is the ten thousand MCQ course, जिसके अंदर हमने चैप्टर वाइज एमसीक्यू डिस्कस किए हैं। इसके अंदर आप कूपन कोड लगाएंगे XMAS10 तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। पच्चीस दिसंबर इसकी लास्ट डेट है, यानी कि कल एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट लेने की। और दूसरा हमारा gs course है, जो हमारा थियरी कोर्स है, इसके अंदर V I P five hundred coupon code लगाएंगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा। तो इन दोनों कोर्सेज को आप परचेज कहाँ से कर सकते हो? आप परचेज कर सकते हो study iq ऐप से। क्या करना है आपको, study iq ऐप आपको डाउनलोड करनी है। study iq की ऐप जैसी डाउनलोड करेंगे स्क्रीन के ऊपर आपको होम पेज नजर आएगा, फिर दिखेगा यहाँ पे बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन दबाना। जैसे आप दबाएंगे तीसरे नंबर के ऊपर आपको टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स और चौथे नंबर के ऊपर आपको gs course नज़र आ जाएगा। कोई भी डाउट लगे आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। जो भी पीडीएफ्स आज आपकी पेंडिंग में रहती हैं मैं आज घर पे जाके अभी सेंड कर दूंगा आप लोगों को, ठीक है। तो उसमें कोई मैटर नहीं है, आपको सारी पीडीएफ अभी मिल जाएंगी जाते ही, मतलब मैक्सिमम एक बजे तक। क्लियर, मैं सारी पीडीएफ शेयर कर दूंगा जितनी भी पेंडिंग है। Current Affairs की भी, Current Affairs देखो, ज़रूर देखो, कल सुबह भी देखना है आपको Current Affairs, ठीक है। और डेली क्लासेस देखा करो जो हमारी चार बजे अपलोड होती है। आप अपना नुकसान खुद कर रहे हो, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और क्योंकि आपको पता है कि मैं हमेशा उस चीज़ के ऊपर फोकस करता हूँ जो चीज़ें एग्ज़ाम में आने वाली हैं। हमें वो मीठा मीठा मिठाई नहीं देनी आती, ठीक है ना, कि हाँ बच्चे को दिखाई जाओ, हाँ ये है ये है ये है, ठीक है, और बच्चे को बाद में पता लगे कि पेपर में तो कुछ आया ही नहीं है। तो उन चीज़ों के ऊपर फोकस किया करो जहाँ पे आपको चीज़ें दिखती हैं कि हाँ यहाँ पे एग्ज़ाम फंसेगा आपका। टीचर के लिए और चैनल के लिए वफादारी मत किया करो, अपने लिए वफादारी किया करो। मैं हमेशा आपको बताता हूँ, ठीक है। अपने लिए वफादारी करने का मतलब मेरे लिए क्या बेस्ट है वो देखो, टीचर का मत देखो। टीचर ने जो पैसा कमा रहा है, टीचर अपनी जगह पे सही, सब सब टीचर अच्छा कमा रहे हैं जो भी टीचर कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन आप अपना देखो, टीचर के पीछे मत लगो किसी भी टीचर के, ठीक है। अपना देखो, आपका बेस्ट कहाँ पे आपको दिखता है वो चीज़ देखो कि हाँ यार मुझे इससे समझ आता है, मुझे यही चीज़ पढ़नी है, ठीक है। उन चीज़ों के ऊपर फोकस किया करो। सो, बस यही था आपको बोलना। सो, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। So good luck, take care, bye bye, जय हिंद।